हेलो एंड welcome, आप सबका दोस्तों स्वागत है। अ, ये वीडियो जो है, जो आप टाइटल भी देख पा रहे होंगे, उसमें लिखा हुआ है कि SBI Clerk GA कैसे क्रैक करें। तो दोस्तों इस वीडियो में हम, मैं इनफैक्ट आपको बताने वाला हूँ कि SBI Clerk GA strategy क्या हो सकती है और आने वाले दिनों में आप इस स्ट्रैटेजी पर वर्क कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको एक एग्जाम्पल दे दूंगा। एक पेपर होता है आपका जो कि होता है SBI PO का, ठीक है, हम यहाँ पर, अ, बात कर रहे हैं जीए की, और एक पेपर होता है SBI Clerk का। एक चीज़ जो आपको समझनी है वो ये है कि SBI PO में जो पैटर्न फॉलो होगा लगभग वही पैटर्न आपका SBI Clerk में भी फॉलो होगा। मेरा कहने का मतलब आपसे ये है कि अगर आप तैयारी कर रहे हो PO exam के SBI के, अगर हम जनरल अवेयरनेस की बात करें तो वैसा ही पेपर आपका क्लर्क में आएगा। मैं ये भी आपसे कह सकता हूं कि कई बार जो SBI Clerk का पेपर होगा वो SBI PO mains का GA paper से ज़्यादा टफ होगा। टफ होने का मतलब ये है, या फिर समानांतर या एकदम सेम होने का मतलब ये है कि जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस, जो पैटर्न SBI PO mains GA में आते हैं, वही पैटर्न्स आपके SBI Clerk mains के GA में भी आ सकते हैं। अब यहाँ पर सवाल आता है कि सर पैटर्न आपके आखिरकार क्या-क्या हो सकते हैं। What all are we expecting in SBI PO clerk, SBI Clerk GA, SBI Clerk Mains GA? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पहला चीज़ जो आपको फोकस करना है हमेशा, वो बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस पे ही करना है। इस पर ही आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है। इन पर क्वेश्चंस आपके दो टाइप के आते हैं, इनफैक्ट तीन टाइप क्वेश्चंस आते हैं। पहला आता है स्टैटिक बैंकिंग, दूसरा आता है बैंक्स इन न्यूज, और तीसरा आता है इंडियन इकोनॉमी। इन तीन हिस्सों में हमने बैंकिंग अवेयरनेस को डिवाइड किया है, ठीक है। अब अगर हम बात करें स्टैटिक बैंकिंग का, तो स्टैटिक बैंकिंग में सवाल आते हैं मॉनेटरी पॉलिसी से, सवाल आते हैं आरबीआई के फंक्शन से, सवाल आते हैं यूनियन बजट के टर्म से, सवाल आते हैं आपके एक्सटर्नल सेक्टर ऑफ इंडिया से, सवाल आते हैं आपके इन्फ्लेशन से, सवाल आते हैं आपके नेशनल इनकम से, सवाल आते हैं आपके जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैंक्स हैं उनका कितना पेड अप कैपिटल है। तो स्टैटिक बैंकिंग पर ये सवाल आते हैं, लेकिन इनसे क्वेश्चंस आपके इन तीनों में सबसे कम आते हैं।
सेकेंड नंबर पर हम आते हैं इंडियन इकोनॉमी पे। इंडियन इकोनॉमी पे एक बहुत ही बहुत ही बड़ा, बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है, लेकिन अगर हम बात करें एग्जाम्स ऑफ बैंक की तो यहाँ पर सवाल आएंगे जीडीपी को लेकर, इंडिया के जो अनएम्प्लॉयमेंट नंबर्स हैं उनको लेकर। एक चीज़ जो SBI PO में नहीं आई, SBI Clerk में आएगी, वो है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे कि उसके हिसाब से क्या डेटा है, या फिर इंडिया के अंदर जो आपके अलग-अलग इंडेक्स, जो अलग-अलग आपके इंडाइसेस हैं, जैसे कि आईआईपी, सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, इन पे भी सवाल आपका आएगा। इंडियन इकॉनमी एक इतना इतना डिवर्स टॉपिक है कि इसमें ना सिर्फ सवाल इनसे आ सकता है, बल्कि आपसे सवाल पूछ सकता है इंडिया का जो एक, एक मार्केट है, फॉर एग्जांपल क्रिप्टो करेंसी का जो मार्केट है, या जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं, इंश्योरेंस कंपनीज हैं। फॉर एग्जांपल एक सवाल आ सकता है कि इनमें से कौन सा वो, इनमें से कौन से वो आपके स्टेट्स हैं जहां पर सबसे ज़्यादा म्यूचुअल फंड का पेनिट्रेशन है, वो सवाल भी आ सकता है। गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान आंसर रहेगा। या फिर सवाल आ सकता है कि इंडिया में इनमें से इस साल का दूसरा यूनिकॉर्न कौन सा है, तो उसका आंसर इनक्रेड रहेगा। पहला कौन सा है आपका जेप्टो रहेगा। तो जब इंडियन इकोनॉमी की बात करते हैं तो हम सिर्फ स्टैटिक की बात नहीं करेंगे, because अगर स्टैटिक होगा तो वो स्टैटिक बैंकिंग में आएगा। यहाँ पर हम इकोनॉमिक अवेयरनेस की बात करेंगे। सिलेबस में नहीं दिया हुआ इसका मतलब नहीं है कि सवाल नहीं आएगा, सवाल दोस्तों वहाँ से आ सकता है। एक चीज़ और, कई बार सवाल ऐसे आते हैं जो कि इनडायरेक्ट आते हैं, आपको पूरे क्वेश्चन में सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाता है, लेकिन सवाल आता है उसके आगे। एग्जाम्पल के तौर पर आईसीआईसीआई बैंक पर फाइन लगाया गया है 12.19 करोड़ का, सवाल आपके सामने आएगा क्यों लगाया गया है। या फिर सवाल आपसे आएगा कि कि अभी हाल ही में एक इंडेक्स आया है चेन एनालिसिस का, जिसमें क्रिप्टो करेंसी कंट्रीज की रैंकिंग है, उनमें से थर्ड नंबर पे कौन है या फोर्थ नंबर पे कौन है। अभी हाल ही में न्यूज़ आई थी कि जो इंडियन इकॉनमी है वहाँ पर जो मार्केट कैपिटल है वो पहली बार क्रॉस किया है चार ट्रिलियन डॉलर का, ठीक है। तो सवाल आपसे आएगा कि सर एम कैप क्या होता है। ये सारी चीज़ें स्टैटिक की पार्ट हो सकती हैं, लेकिन चूंकि ये न्यूज़ में है तो उन पे सवाल आपका इस पर्टिकुलर पार्ट से, इंडियन इकॉनमी से यहाँ पर आता है। जहां तक हम बात करें बैंक्स इन न्यूज़ की, तो बैंक्स इन न्यूज़ पे आपके क्वेश्चन जो आते हैं वो जनरली आपके जो लीडिंग प्राइवेट सेक्टर बैंक्स हैं, जो लीडिंग पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, उनसे आते हैं। आ, सबसे पहले तो उनकी एप्लीकेशन पे सवाल आता है, ठीक है। दूसरा सवाल, अगर उनका कोई पोर्टल है एप्लीकेशन के अलावा, उस पर सवाल आता है। दोनों ही काफ़ी सिमिलर हैं, एप्लीकेशंस और पोर्टल। इसके अलावा उन्होंने अगर कोई को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड या को ब्रांडेड कार्ड जारी किया है, उस पर सवाल भी एग्जामिनेशन में आपसे आ जाता है। अ, ऐसा कोई नया इनिशिएटिव जो किसी बैंक ने स्टार्ट किया, फॉर एग्जांपल आईसीआईसीआई बैंक ने स्टार्ट किया है आई फाइनेंस का, सवाल आएगा। एक्सिस बैंक ने इंडिया का पहला नंबरलेस क्रेडिट कार्ड स्टार्ट किया है, सवाल आएगा। एसबीआई ने इंडियन नेवी के साथ टाई अप किया है, सवाल आएगा कि ई नैव कैश कार्ड किसने किया है। तो जो भी कुछ आपका रीसेंट है उस पर सवाल आएगा।
एक सवाल और आता है आपका कि सर कितने समय तक के लिए आपको ये पढ़ना है? तो मेरा मानना है कि शुरुआत करिए पहले बहुत ही स्मॉल टारगेट से, पहले लास्ट के थ्री मंथ्स पढ़िए और फिर लास्ट के फोर मंथ्स पढ़िए। जब ये लास्ट के फोर मंथ्स आप कंप्लीट पढ़ लें तो ही जो आखिरी के दो महीने हैं लास्ट सिक्स मंथ्स में उनको टेकअप करें। जो इस बार का ट्रेंड है अगर वही ट्रेंड फॉलो हुआ तो जो लास्ट के टू मंथ्स हैं बल्क ऑफ द क्वेश्चंस वहीं से आपके ज़्यादातर इन पर्टिकुलर टॉपिक से आ जाते हैं। देखिए अब एक इस पे सवाल भी बनेगा आपका कि सर इसका सोर्स क्या हो सकता है? तो यूट्यूब पे तो मल्टीपल सोर्सेज हैं, वो आपकी इच्छा है कहाँ से आप पढ़ें। हमारी कोशिश ये है कि हम अपने यूट्यूब करंट अफेयर वीडियो के ज़रिए आपको बता पाएँ कि इन टॉपिक्स में क्या-क्या चीज़ें न्यूज़ में हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको एक ट्रिक बताऊं याद करने की, तो ट्रिक कैसे रहती है, जैसे कि अगर हम बात करें लेट्स सपोज जीडीपी का एक साइड, और लेट्स सपोज बात करें हम कॉप 28 का। अब आपको क्या लगेगा कि सर जीडीपी तो चलो एक स्टैटिक बैंकिंग है, लेकिन कॉप 28 तो आपका इंटरनेशनल न्यूज़ है। बिल्कुल सही है, आपका नेशनल न्यूज़ तो है, लेकिन इस पे सवाल आपके बनते हैं इकोनॉमी के बेसिस पे। बिकॉज इस बात को आप लोग मान लीजिए, इस बात को एक्सेप्ट कर लीजिए कि क्लाइमेट चेंज और क्लाइमेट चेंज की जो पॉलिसी है वो एक इम्पोर्टेंट इकोनॉमिक एस्पेक्ट है, बिना इसके काम नहीं चलेगा। ठीक है, अब अगर हम जीडीपी बात करें तो बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे कि अकॉर्डिंग टू आरबीआई कितना रेट है आपका, अकॉर्डिंग टू आईएमएफ कितना रेट है आपका, अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू वर्ल्ड बैंक कितना रेट है, अकॉर्डिंग टू एनएसओ कितना रेट है, अकॉर्डिंग टू एसएनपी कितना रेट है। तो ये सवाल बनते हैं। अब अगर हम कॉप अट्ठाईस की बात करें, सवाल बनता है इसका थीम क्या है, इंडिया के पर्सपेक्टिव में यहाँ पर कौन-कौन से इनिशिएटिव्स आपके लॉन्च किए गए जो अलग-अलग आपके हो सकते हैं। तो एक ही खबर से मैं क्या कर सकता हूँ, मैं काफ़ी चीज़ें पढ़ सकता हूँ। अब ये बात ध्यान से आप लोग समझना, मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूँ कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या होती है या आपकी क्या होनी चाहिए कि पहले तो आप पूरे हफ्ते करंट अफेयर्स को पढ़ें और उनमें से जो लिंगरिंग टॉपिक्स हैं, ऐसे टॉपिक्स जो कि बार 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 रिपीट हो रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अभी एक रिपोर्ट आई है एनसीआरबी की, वो बार बार न्यूज़ में आ रही है, एक लिंगरिंग टॉपिक है। कॉप अट्ठाईस आपका जो है वो एक लिंगरिंग टॉपिक है। आर्टिकल 370 आपका एक लिंगरिंग टॉपिक है। ये सारा कुछ इंडियन इकोनॉमी के हिस्से हैं, इनके बारे में कंप्लीट जानकारी होनी चाहिए। मैं आपसे ये बात क्लियर कर दूं कि आपको हर चीज़ पढ़ के नहीं जानी है, बिकॉज आप 100% आंसर्स नहीं कर पाओगे। वो झूठ है सर। कई ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जो इररिलेवेंट हैं, जो एग्जाम में तो आ सकते हैं लेकिन उसको आप एंटिसिपेट नहीं कर सकते।
एग्जाम्पल के तौर पर मास्टर कार्ड का लोगो पे सवाल आया था SBI PO मेंस में, वो आप एंटिसिपेट नहीं कर सकते, ईजी है लेकिन एंटिसिपेट नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपको वो सवाल अटेम्प्ट करना भी है तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि अपने आँख कान खोल के रखें। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर अभी सवाल आया, अभी एक न्यूज़ में आया कि सिल्क्यारा टनल जो है वो अभी, अ, वहाँ से जो हमारे लेबर्स हैं उन्हें सकुशल निकाला गया है। सवाल बनेगा कि कौन सा वो इंजीनियर था या कौन सा वो, अ, म-, कौन सा वो ब्रेन था जिस, जिसने इस पूरे इवैक्यूएशन मिशन को लीड किया था, सवाल उस पर बनेगा। कौन सा कम-, कौन से कंट्री की जो टनलिंग मशीन है जिसका इस्तेमाल किया गया और टनल्स को बनाने में भी और इसको सेफगार्ड करने में भी। तो आप समझ रहे हैं, कोई भी ऐसा चीज़ जो लगातार न्यूज़ में है वो एग्जाम में आएगा। वो मैं सिर्फ बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस की बात नहीं कर रहा, वो मैं किसी भी करंट अफेयर्स की बात कर रहा हूँ जो कि रेलेवेंट होगा, जो एग्जाम में होगा उस पर सवाल आपका बनेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया है कि ये तीन टॉपिक्स कौन-कौन से हैं, static banking, banks in news, Indian economy. Static banking पे ऑलरेडी मैंने एक बैच बना दिया है, उसमें करीब तेरह लेक्चर्स हो चुके हैं, अभी पाँच छः लेक्चर्स आना बाकी हैं। वो लेक्चर में मैंने डिटेल में गया हूं ताकि आपको स्टैटिक बैंकिंग जो है वो हम कवर करा दें। उस पर्टिकुलर पर्टिकुलर चैप्टर को आप लोग प्लीज़, अ, पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस का है। फिर अगर हम आगे बात करें और हम आगे ले चलें आपको हमारे नेक्स्ट सेगमेंट पे, तो नेक्स्ट सेगमेंट जो हमारा आता है वो आता है करंट अफेयर्स का। देखो यार, कई लोग आपसे कहेंगे कि सर, अ, स्टैटिक अवेयरनेस कैसे करें, तो मैं ऑनेस्टली स्टैटिक अवेयरनेस का बहुत बड़ा फ़ैन नहीं हूँ। अगर मैं एग्जाम्स की बात करूँ बैंक के, खास तौर पे SBI Clerk की बात करूँ, because current affairs में जो टॉपिक्स हैं उन पे ही सवाल आपका स्टैटिक बैंकिंग में बनेगा। एग्जाम्पल के तौर पर पिछले तीन महीनों की हम बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्वियसली बात जो टर्म्स आ रहे हैं वो आपके आते हैं नेशनल से, because exam हमारे देश का है, सवाल आपके नेशनल करंट अफेयर्स से सबसे ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा सवाल नेशनल करंट अफेयर्स से बनते हैं, देश के अंदर क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, उस पर सवाल बनते हैं। सेकंड चीज़ जो मैं रिकमेंड करूंगा out of all the list में, वो मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप इसके अलावा अगर आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को, ठीक है। मतलब ये सीक्वेंस आप ऐसे कर सकते हो। थर्ड सीक्वेंस में आप ऐड कर सकते हो स्टेट करंट अफेयर्स। मेरा ऑनेस्टली मानना है कि थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो करंट अफेयर्स का सेक्शन रहता है वो इन तीनों से ही आता है। मतलब चालीस परसेंट मार्क्स अगर मान लेते हैं बीस बाईस नंबर का आता है, पच्चीस नंबर का आता है करंट अफेयर्स, सिर्फ current affairs apart from banking, static and स्टैटिक बैंकिंग, तो उसमें से आप आराम से दस बारह, आराम से आठ से दस नंबर इनमें से स्कोर कर सकते हो इन तीन सेगमेंट में से। अब एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं नेशनल के, इंटरनेशनल के या स्टेट के। अगर हम बात करें दोस्तों नेशनल का, तो नेशनल में ऐसी कोई खबर जो देश की खबर है, जो देश के लिए इंपॉर्टेंट खबर है, उस पर आपका नेशनल करंट अफेयर्स आपका बन सकता है। अगर कोई इंडिया में कॉन्फ्रेंस हो रही है, जैसे कि अभी इंडिया में वर्ल्ड फूड इंडिया इवेंट हुआ था, वो नेशनल करंट अफेयर्स है। इंडिया में जी ट्वेंटी हुआ था, नेशनल इवेंट है। इंडिया में ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एआई हो रहा है, नेशनल इवेंट है। या फिर इंडिया में कोई नया मुख्य नया मंत्री चुना गया, नेशनल इवेंट है। इंडिया के अंदर कोई नई पॉलिसी पे काम किया जा रहा है, है तो वो इकॉनमी का, लेकिन अगर वो देश को इफेक्ट कर रहा है, वो भी आपका नेशनल करंट अफेयर्स में दोस्तों जो है वो आएगा। दूसरा आता है international current affairs. International current affairs में आमतौर पर जो हमने एक ट्रेंड देखा है पिछले दो सालों में कि अगर कोई बड़ा और बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल इवेंट है उस पर सवाल बनता है। जैसे कि इस बार के पीओ मेंस पेपर में जो इसराइल और अरब, जो इसराइल और पैलेस्टीन की वॉर है, सवाल उस पर बना था। उससे पहले सालों में, पिछले महीनों में सवाल यूक्रेन को लेकर बना था। तो अगर कोई मुद्दा कंटेंशियस है, न्यूज़ में है, उस पर सवाल आपके नेशनल करंट अफेयर्स में बनेगा। नेशनल करंट अफेयर्स में आमतौर पर सवाल आपके ज़्यादातर अवार्ड से आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय समिट से आते हैं, जियोपॉलिटिक्स से आते हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आते हैं। इनसे अमूमन जो मैक्सिमम सवाल हैं वो इन्हीं पर्टिकुलर चीज़ों से आपके आ जाते हैं। देखिए अब एक जो मैं आपको चलो कुछ देता हूँ चीट कोड आपको कि कुछ सवाल जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एग्जामिनेशन में। देखिए मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपसे, अगर हम इंटरनेशनल की बात करें तो जो नोबेल प्राइज हैं उनका डिटेल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि उनका डिटेल में सवाल आपका आएगा। डिटेल में मतलब ये नहीं सवाल आएगा कि किसको क्या मिला। फॉर एग्जाम्पल पीओ में सवाल आया था कि जो एटो सेकेंड है वो कितने पावर के होते हैं, टेन टू द पावर कितना होता है, वो सवाल आया था। या फिर अगर हम बात करें नेशनल करंट अफेयर्स की तो सवाल बना था आपका fifty fourth international film festival of India से सवाल आया था कितना प्राइज मनी है आपका, तो उसका आंसर था चालीस लाख रुपए। तो एक चीज़ तो कंफर्म है, वो कंफर्म क्या है कि आपको मैक्सिमम करंट अफेयर्स नहीं पढ़नी है, आपको उन करंट अफेयर्स को ट्रैक करना है जो कि इंपॉर्टेंट है और जिस पे इन डेप्थ आपको आना चाहिए। इसका एक ही सोल्यूशन है, बहुत ही बेसिक सोल्यूशन है, और वो है current affairs on a regular basis. Daily current affairs at eight A M is a must. वो मस्ट इसलिए भी उन लोग के लिए है जो अभी शुरू कर रहे हैं, क्योंकि उसमें हम रिवाइज भी कराते हैं आपको जो पिछला पुराना है उसको भी हम उसमें जो है वो आपके लिए रिवाइज कराते हैं। तो ये बात ज़रूर आप याद रखिएगा कि उन करंट अफेयर्स को डेली बेसिस पे पढ़ने का वैल्यू है और उसका वीकली रिविजन करना भी आपका वैल्यू है। फिर हम बात करें दोस्तों स्टेट्स की, ठीक है, तो स्टेट में एक तो स्टेट की जो स्कीम्स हैं, उन पे सवाल बनता है। लेकिन अगर मैं स्कीम्स की बात कर रहा हूं तो नेशनल में जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उन पर ज़्यादा सवाल आपके बनते हैं। अच्छा, अब सवाल बनेगा सर गवर्नमेंट स्कीम्स हमें कौन सी पढ़नी है। देखिए, अगर मैं प्रेफरेंस की बात करूं तो जो आपकी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं उनको तो आपको पूरा पढ़ना है। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, आप इसको एक बार गूगल कर लीजिएगा। उनके एग्जाम्पल हैं आपका प्रधानमंत्री जनधन योजना, अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये योजनाएं हो गई, या फिर सीनियर सिटीजन स्कीम, किसान विकास पत्र, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, अभी हाल ही में एक स्कीम आई थी आज से एक साल पहले, महिला बचत पत्र। तो जो भी आपकी सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स हैं उन पे सवाल बनेगा। मैं आपको एक बहुत ही बेसिक बताता हूँ साइकी, एक एग्जामिनर की साइकी बेसिकली होती क्या है। एग्जामिनर की साइकी ये होती है कि वो कोशिश करेगा आपको, आपके, आपको ये सवाल पूछने के लिए जो आपको जाना ज़रूरी है, जो आपके लाइफ में, आपके आने वाले लाइफ में और देश के अलग लोगों को इम्पैक्ट पड़ता है। या फिर अगर हम बैंक्स की बात करें, बैंक्स के कैसे कौन सी स्कीम्स हैं जो बैंक्स ऑफर करता है। एग्जाम्पल के तौर पर पीएम जनमन स्कीम, ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर मैं प्रायोरिटी में बात करूंगा तो मैं इसको रखूंगा पांचवी प्रायोरिटी पर। इससे ऊपर जो चार होगा उसमें रहेगा एक तो प्रधानमंत्री जनधन योजना, प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम, प्रधानमंत्री sorry senior citizen saving scheme, महिला बचत पत्र। उसका रीज़न ये है बेटा because ये योजनाओं का सीधा लिंक जो है वो बैंक से है। एग्जाम्पल के तौर पर हर दूसरे एग्जाम में मनरेगा के ऊपर सवाल बनता है। क्यों बनता है? Because MNREGA का जो पैसा जाता है वो बैंक के जरिए जाता है। इनफैक्ट एक सवाल भी आया था कि इनमें से वो कौन सी स्कीम्स हैं जिसमें डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी से पैसा आपका जाता है। या फिर अगर मैं बात करूं तो मेरे लिए उज्ज्वला स्कीम एक बहुत बेहतर स्कीम रहेगी अगर हम बात करें in terms of national current affairs, in terms of government schemes. तो गवर्नमेंट स्कीम्स वैसे होती हैं तीन प्रकार की, central central sector scheme, centrally sponsored scheme और तीसरी होती है स्टेट स्पॉन्सर्ड स्कीम। जनरली जो सवाल बनते हैं आपके वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम से या सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम से बनते हैं, स्टेट स्पॉन्सर्ड स्कीम से सवाल आपके नहीं बनते हैं। क्लियर है आपको यहाँ पर? तो ये तीन सेगमेंट जो है वो करंट अफेयर्स में हम जो मैक्सिमम क्वेश्चन वहां से आते हैं। लेकिन अगर हम उसमें ऐड कर दें साइंस एंड टेक को, उसमें हम ऐड कर दें समिट्स को, अवार्ड्स को, आ, उसमें अगर हम ऐड कर दें फॉर एग्जांपल इस बार तो डेज पे सवाल नहीं आया है, लेकिन अगर हम days, days plus appointments plus books and authors की बात करें तो यहां से भी एक से दो क्वेश्चन आपके जो हैं वो आ सकते हैं। सबसे बेस्ट तरीका इनको याद करने का यह है कि डेली बेसिस पर आप नोट्स बनाएं और नोट्स को सेग्रीगेट करें हर एक सेक्शन में, ठीक है। और सेग्रीगेट करने के बाद जो उस हफ्ते की, जो उस दिन की इनफैक्ट सबसे बड़ी खबरें हैं उनके लिए आप इस्तेमाल करें बॉक्स टेक्निक का।
क्या टेक्निक का नाम है आपका? दी बॉक्स टेक्निक। टेक्निक कैसे याद होगी? जैसे कि आपने पढ़ा कि पिछले दो हफ्तों में एडीबी जो है वो न्यूज में है, ठीक है। अब एडीबी जो न्यूज में है तो न्यूज में क्यों है? बिकॉज एडीबी कई तरह के लोन देता है तमाम तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को, तमाम तरह के कंपनीज को, तमाम तरह के खास तौर पे कंट्रीज को, अमूमन कंट्रीज को लोन देता है, कॉर्पोरेशंस को लोन ये कम देता है, ठीक है। अब सवाल आपका बनेगा, सर मैं एडीबी क्यों चूज करूं, मैं वर्ल्ड बैंक क्यों चूज ना करूं? तो मेरा उसका आंसर होगा बिकॉज इंडिया जो है वो एशिया में है और एशिया में एडीबी का रोल आपका सबसे ज्यादा है, कंपैरेटिवली आपका ज्यादा है अगर हम उसे कंपेयर करें, अगर हम उसे कंपेयर करें with respect to World Bank, ठीक है। तो एडीबी की बात करेंगे तो एडीबी को नंबर्स आपको पढ़ने, जैसे कि अभी 175 मिलियन डॉलर्स का अग्रीमेंट किया है उसने एमपी के साथ रोड्स को लेकर। देखो सिर्फ सवाल ये नहीं आएगा कितना किया है, क्यों किया है, वो भी रीजन आएगा। या फिर एडीबी ने अभी दोस्तों अग्रीमेंट किया है 181 मिलियन डॉलर्स का अहमदाबाद के जो पेरी अर्बन एरियाज हैं उनके लिए। इसने अभी हाल ही में अग्रीमेंट किया है 5.3 मिलियन डॉलर्स का विद रिन्यू के साथ अग्रीमेंट किया है। तो ये ऐसे आप लिंक कर सकते हो। या फिर 295 मिलियन डॉलर्स का अग्रीमेंट किया है इसने, किसके साथ? बिहार के साथ अग्रीमेंट किया है। तो ऐसे जो है ना आप लिंक कर सकते हो एक करंट अफेयर्स को। बात समझ में आपको आ रही है? ऐसे लिंक कर सकते हो। तो ये जो खबर है इस तरह से आप उसे पढ़ोगे। या फिर अगर मैं एग्जांपल दूं आपको और कुछ अवार्ड्स की बात करूं तो कुछ अवार्ड्स बहुत ही कॉमन है पेपर में, जैसे कि मैं आपको लिंक एक ले देता हूं list, International Film Festival of India awards latest है, एमी अवार्ड्स लेटेस्ट है, बाफ्टा नॉमिनेशंस लेटेस्ट है, नेशनल अवार्ड्स आपका लेटेस्ट है। इन पे तो सवाल बनेगा ही बनेगा, इनसे डिटेल में आपका क्वेश्चन जो है वो बन सकता है, ठीक है। अब एक और ट्रिक आपको याद करनी है जो कि अपॉइंटमेंट्स में है, ठीक है। अपॉइंटमेंट्स में अगर आपको याद रखना है कैसे आप प्रायोरिटी सेट करोगे तो सबसे टॉप पे रहेगा आपका बैंक अपॉइंटमेंट, सबसे टॉप पे रहेगा, ठीक है, सबसे टॉप पे। सेकेंड नंबर पे रहेगा गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट्स, ठीक है। थर्ड नंबर पे रहेगा, अगर इसको बाद आपको पढ़ना है, वो रहेगा आपका सेक्रेटेरियल अपॉइंटमेंट्स, जो सेक्रेटरी लेवल पे अपॉइंटमेंट्स होते हैं। इसमें आपके जो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो उस गवर्नमेंट के साथ काम करते हैं उन पे भी आपका सवाल बनेगा। इतना पढ़ोगे उसके बाद बाकी अपॉइंटमेंट्स को आप लोग पढ़ लेना। पर्सनली मैं बताऊं तो ऑबिचुरी को अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, बिकॉज जो ऑबिचुरी इंपॉर्टेंट है वो तो ऑलरेडी आप पढ़ चुके होंगे। जैसे कि पिछले तीन महीनों की बात करें तो हेनरी किसिंगर, जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, आपके यूएस के फॉर्मर बहुत ही फेमस आदमी थे, उनका डेथ हुआ है। चार्ली मंगर जो कि बर्कशायर हैथवे के वाइस चेयर थे, उनका डेथ हुआ है, उन पे सवाल आपका बनेगा। जूने महमूद जो कि बहुत बड़े सीनियर एक्टर थे, उनका डेथ हुआ है। तो वो तो बहुत कॉमन है, मतलब वो आपको पता होगा कि कौन बड़ा व्यक्ति उसका किसका डेथ आपका हुआ है, तो ये अपॉइंटमेंट में होगा। फिर अगर हम इसी में आगे बढ़ें और हम मिक्स मिक्स बैक में चलें, तो जैसे मैंने पहले बताया था आपको अवार्ड्स के बारे में, तो अवार्ड्स को भी डिवाइड करने के दो तरीके हो सकते हैं, एक इंडियन पर्सपेक्टिव में, ठीक है, और एक आपका वर्ल्ड पर्सपेक्टिव में, ठीक है। वर्ल्ड पर्सपेक्टिव में अगर मैं आपको बताऊं तो बहुत बेसिक सी मैं बात आपसे कहूंगा, जैसे कि नोबेल प्राइज सबसे पहले, फिर नानसेन प्राइज अभी हाल ही में दिया गया था, ठीक है, फिर सैखरोव प्राइज दिया गया था अभी हाल ही में, इसके अलावा मैन बुकर प्राइज, ये प्राइज होता है एक तो फिक्शन का और एक आपका ट्रांसलेशन का, जिसे ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में, एक जो आपका इंग्लिश में ही था, ठीक है, वो बनेगा आपका। इसमें अगर हम बात करें, इतना पढ़ लोगे तो इसके बाद अगर आप नोबेल प्राइज पढ़ा है, आप सॉरी अगर आपने बुकर प्राइज पढ़ा है तो इंडिया के जो पर्सपेक्टिव अवार्ड्स हैं उनको पढ़ लेना, जैसे कि बिहारी पुरस्कार, जैसे कि सरस्वती सम्मान, ज्ञानपीठ अवार्ड, ये इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। ये वर्ल्ड पर्सपेक्टिव में हो गया। अगर हम बात करें इंडियन पर्सपेक्टिव में, तो इंडियन पर्सपेक्टिव में कोई ऐसा सम्मान जो देश के अंदर दिया गया है या देश के बाहर दिया गया है, जो किसी भारतीय को आपका दिया गया है, उस पर सवाल बनेगा। जैसे कि अभी हाल ही में क्लाइमेटोलॉजी को लेकर एक अवार्ड मिला था एक इंडियन क्लाइमेटोलॉजिस्ट को, उस पर एग्जाम में सवाल बना था। तो कोई अगर किसी इंडियन को कोई अवार्ड दिया गया है ना, तो वो तो इंडियन पर्सपेक्टिव हो गया, ठीक है। जैसे कि एक बच्ची है, उसे यूएस में अवार्ड दिया गया है, यंग साइंटिस्ट अवार्ड है, जो वहाँ की जो जिल बाइडन उन्होंने अवार्ड दिया है, उस पर सवाल बन सकता है। या फिर निखिल डे करके एक व्यक्ति हैं जो इंडियन ओरिजिन के हैं, उनको अवार्ड दिया गया, उस पर सवाल बन सकता है। तो इंडियन पर्सपेक्टिव पे कोई भी अगर अवार्ड दिया गया है उस पर सवाल बनेगा। आमतौर पे फ्रांस हर समय कोई ना कोई इंडियन को अवार्ड देता है, चाहे उसका लीजियन ऑनर हो या या आर्ट्स एंड लेटर्स का अवार्ड हो, वो कोई ना कोई अवार्ड तो देता रहता है। इनफैक्ट मोदी जी को जो अवार्ड मिलते हैं, करीब अब तक थर्टीन अवार्ड उनको मिल चुके हैं ओवरऑल, उनके भी सवाल आपका आ सकता है। लेकिन अगर ये पढ़ना भी है आपको तो लास्ट के थ्री मंथ्स पहले पढ़िए, फिर फोर मंथ्स और फिर आपके सिक्स मंथ्स पे इसे आप दोस्तों पढ़ सकते हैं। तो ये अवार्ड्स कैटेगरी के अंदर दोस्तों आता है।
एंड में मैं आपसे दोस्तों इतना ही कहूँगा कि तीन चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले इस बात को आपको एक्सेप्ट करना है कि जब आप पेपर अटेम्प्ट करें तो आपको हर क्वेश्चन के आंसर नहीं आएंगे, इस बात को एक्सेप्ट कर लेना है। आपको तीन स्टेप्स में चीज़ों को ध्यान रखना है। सबसे पहले दी वन सेकेंड रूल, जैसे ही आपका क्वेश्चन पढ़ा आपको तुरंत आंसर आ जाएगा, तुरंत आंसर आ जाएगा। उस समय भी आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपसे पूछा है करेक्ट पूछा है या आपसे इनकरेक्ट पूछा है, ठीक है, ऑल ऑफ दीज पूछा है या नन ऑफ दीज पूछा है। वन सेकेंड रूल में आप आंसर तो आपको आ जाएगा, लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि आपसे पूछा क्या है, कितने करेक्ट हैं, कितने इनकरेक्ट हैं, डिसेंडिंग ऑर्डर है, असेंडिंग ऑर्डर है, ऑल ऑफ दीज है, नन ऑफ दीज है, ये आएगा। That is one second rule. इसके बाद जो सेकेंड मेथड आता है that is the elimination method. बहुत ही बेसिक सा है, जो पांच ऑप्शंस आएंगे उनको एक बार देख लो, उनको देखने के बाद आप डिसाइड करो कि कौन सी चीजों पे आपको ध्यान देना है, कौन सी चीजों पे आपको ध्यान नहीं देना है। बात समझ में आ रही है आपको? ये बात आपको क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है? प्लीज कमेंट कीजिएगा यस या नो, फटाफट जल्दी से, एवरीवन जल्दी से कमेंट कीजिएगा एवरीवन, है ना। अभी तो खैर रिकॉर्डेड है तो मेरी आदत है <laughs> कमेंट करने की, लेकिन उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो एंड में दोस्तों मैं आपसे बस, बहुत लंबा वीडियो हो गया, एंड में आपसे बस इतना कहना चाहूँगा कि दो से तीन तरीके होते हैं पेपर निकालने के। तरीका पहला होता है कि जब से नोटिफिकेशन आए तब से आप तैयारी शुरू कर दें, तो अभी सही मौका है, अभी लास्ट डेट कुछ समय पहले ही गुजरी है, तो आप अभी भी प्रिपेयर कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। सेकंड, डेली करंट अफेयर्स का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, लेकिन जो लोग डेली कर भी रहे हैं, जो लोग वीकली कर भी रहे हैं, उन्हें बॉक्स मेथड का यूज़ करना चाहिए, जहां पर जो उस हफ्ते की लेट सपोज दस बड़ी खबरें हैं उनको एक बॉक्स में डालकर उसके जितना भी उसका डीएनए हो सकता है, जितना भी उसका पोस्टमार्टम हो सकता है, वो करना चाहिए डिटेल में जाकर, ठीक है। तीसरी और वेरी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात कि इन सबको करने के बाद जो मंथली करंट अफेयर्स हैं उनसे मैच करना चाहिए कि आप कितने क्वेश्चंस को आंसर कर रहे हैं। एमसीक्यू सेशंस को आपको लेना है एज अ रिवीजन नहीं, एज अ एग्जाम की तरह, कि वो जो टाइप के क्वेश्चन जो हम बना रहे हैं आपके लिए वो एग्जाम बेस पे हैं, वो कैसे आप आंसर कर पा रहे हो। जानबूझकर मैं कुछ क्वेश्चंस को ऐड करता हूं जो बहुत ही डिफिकल्ट होते हैं, बिकॉज ताकि आपको ये क्लियर हो कि अब जो पेपर हैं, पिछले दो सालों से जो पेपर हैं जीए के, वो टिपिकल आते हैं, वो डिटेल आते हैं। ये ज़रूर देखा है मैंने कि आपकी तैयारी बेटर हुई है, लोग इस बात को अब एक्सेप्ट कर चुके हैं कि करंट अफेयर्स को या किसी भी टॉपिक को हमें डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, तो वो तो आपको करना पड़ेगा। ऑल इन ऑल गाइस, मैं बस आपसे इतना ही कहूँगा कि जीए को आप मैथ्स इंग्लिश रीजनिंग की तरह लीजिए, उसकी तरह ही उसे एक्सेप्ट कीजिए तो ही काम चलेगा। बाकी आपको मेरे साथ अगर पढ़ना है मेरे बैचेस में, तो मेरा अभी फ़िलहाल एक बैच चल रहा है बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस का, उसके लिए आपको यूज़ करना है code K P ten. By the by the mid of December मैं लेकर आ रहा हूँ SBI Clerk का बैच, SBI Clerk का जीए बैच, उसको ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा। वो बैच जीए का होगा जिसमें हम बैंकिंग को भी कवर करेंगे और जिसमें हम कवर करेंगे करंट अफेयर्स को भी, तो उसके लिए भी यही कोड आपको यूज़ करना है। अगर मैं आपसे कहूँ तो आप एक्सक्लूसिव हमारा जो बैच है, एक्सक्लूसिव हमारा जो पैकेज है उसको अवेल कर लीजिएगा, या फिर अलग से भी बैंकिंग अवेयरनेस पैकेज जो है वो आप अवेल कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much everyone, take care and bye bye and see you guys, bye bye.